हेलो दोस्तो मैं जी स्वगत करता हूँ आपके अपने चैनल चीट फोर यूपर आज की इस वीडियो हमें देखेंगे वर्शी पंदरा विशाय अपना गड़ित है कक्छा अपनी आठ भी है ठीक है ना तो इसमें बर्शी पंदरा का सॉलूशन देखेंगे जो कि यह समान घाताम को वाली घातों का गुड़न एबं विभाजन तो अपनी इसको समझेंगे गुड़न एबं विभाजन कैसे होता जो एक क्यूपर एक घात चड़ी होती है ठीक है तो वीडियो में आगे बढ़ने से बेले वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो को आपको मिल सके तो दिखिए यहां पर देखो और शमझो एक घात की घात लेना उधान के लिए जैसे दो पर घात तीन और उस पर घात दो तो एक घात आपस में जोड़ जाएंगे ठीक है ना जैसे दो यहां पर दिखिए इस कुल्टू में लिख लिए अपने दो की घात तीन प्लस इंटू दो की घात तीन तो तीन और तीन च्छे हो जाएंगा अपना इसके बाद दिखिए ए दिया गया है अपन को इसको क्या करना है तीन इंटू छे तो यह च्छे हो यानि कि 2 की घाट 6 हो गई अपनी ठीक है इसके बाद दिखिए ए पे घाट M, M पे घाट N तो M ऐसा होगा अपना जैसे ए पे घाट M है तो M into N हो जाएगा ठीक है तो अपना अंसर आजाएगा ए पे घाट M, N ठीक है यह अपना अंसर हो गया इसके बाद दिखिए एपन प्रयास कीजी का पहला देखेंगे, जैसे 2 पेगहात, 3 पेगहात 2 and 4, तो हैक offers, तो 3 पेगहात 2 into 4 कर देखेंगे, तो 3 पेगहात 8 का अंसर आजाएगा अपना round, ठीक है, ऐसी ही अगला करेंगे, तो दिखे, 6 पेगहात 2 and 10, तो 6 पेगहात 2 न दस, नहीं कि 6 पेगहात 20 अगला करेंगे, चार पे घाथ 2 और 3 का इंटू करेंगे तो चार पे घाथ 6 आपना आंसर आज़ाएगा, ठीक है? आंगे देखेंगे अपन अगला question है अपना 10 पे घाद 2 एंचार तो यहाँ पर 10 पे घाद 2 एंचार का लिखकर into कर देंगे तो 10 पे घाद 8 answer आजाएगा अपना आपने घाद 5 और 6 तो 5 और 6 का अपना 10 कर देंगे तो 9 पे घाद 30 आजाएगी ठीक है नब फिन यहाँ पर देखेंगे 11 पर घाद 2 एंचार तो 11 पर घाद 2 तो चार का लिखकर करेंगे तो 11 पर घात 8 आंसर आ जाएगा ठीक है आंगे देखेंगे अपन समान घातों वाली घातों का गुड़न अभी आपने विश्यम देखा था अभी यहाँ पर शमान घातों वाली घातों का गुड़न देखेंगे जैसे 2 पर घात 3 इंटू 3 पर घात 3 ठीक है तो यह देखेंगे पर ने लिखा यहां पर 2 तीन बार यह तीन बार तो 2 into ten कर देंगी jadi फ़ rat on हो जाएगा love 5 तो 6 पर घहाथ 3 अपना अंसर आ जाएगाए ठीक है न 2 कि एक नोट दिया गया है यहां पर दीखिए आधार अलग अलग है पर घातांग समान है इसलिए यहां आधार का गुणा होगा और घातांग का बही रहेगी तो दिखे अपना पहला question होगा इसमें 5 पर घात 3 and 6 पर घात 3 तो यह तो 5 और 6 का गुणा होगा तो 6 पंचे 30, 30 पर घात 3 अपना answer आजाएगा ठीक है जैसे कि यह लिखा है A into B तो यहां पर A और B का into होगा तो A और B पर घात 4 अपना answer आजाएगा तो आठ चोको 32 तो यहां पर 4 और 8 का गुणा होगा तो 32 अपना answer आजाएगा और घात चड़ जाएगी अपनी 4 यहां पर दिखिए 10 into 20 घात अपनी समान है तो घात वही रहेगी 200 अपना answer आजाएगा और घात दो चड़ जाएगी यहां पर दी 11 into 6 चिक के 66 एंड कीन घात है तो तीन घात चड़ा देंगे अपन ठीक है ऐसे ही अगला question है अपना आठ इंटू 9, 9, 72, 72 लेखेंगे अपनी घात समान है चार तो चार अपन घात चड़ा देंगे ठीक है तो यह अपने शौल कर लिए इसकी बाद आगे देखेंगे अपन अगला समान घातों वाली घातों का विभाजन अभी अपने गुड़ा देखे लिया जोड भी देख आप विभाजन देखेंगे ठीक है तो अपना इसका पहला कोश्चन है देखें थिरी भाई 5 की घात लेखी घाते समान है आधार अलग लग है तो अपन क्या करेंगे तीन अपन पांच लिखेंगे और घात को चड़ा देंगे तीन ठीक है तो ऐसे ही आंगे करते चलेंगे जिसे ए अपन बी लिखा है तो ए अपन बी लिखेंगे घात अपन टोटल एम चड़ा देंगे कोस्तर लगा के आपन माइनस है तो कोई दिक्कत नहीं माइनस लगा देंगे यहां पर 4 अपन 5 लिखेंगे घात 4 चड़ा देंगे ठीक है यहां पार देखेंगे 10 अपन 9 है को नहीं दिक्त नहीं होने वाली एक ठीक है न। आपने हाँ पर कर लिए डीक है ये से बारा पॉन नो लिखा हुआ है लिएखेंगे गहत तीन चड़ा देंगे सरल हो रहा है तो उसको सरल कर देंगे चार और आपको कोई भी डाउड आता है तो आप कमेंट करके पूश रखते हैं ठीक है और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को सेर करें ताकि सभी के पास इसका सोलूशन पहुंच सके तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद